हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vrstocks में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज बात करने वाला हूँ a2z infra share के बारे में। जानने का प्रयास करते a2z infra share की latest news. आ, दोस्तों न्यूज़ इस प्रकार से है, कंपनी के ऑफिशियल Q3 announce आज इंटरडे में हो जाएंगे। मतलब अभी चार बज रहा है तो मुझे लगता है शाम को सात आठ बजे तक इसके रिजल्ट आउट हो जाएंगे। लेकिन मैं फिर भी ये वीडियो उससे पहले अपडेट कर रहा हूँ। तो अगर कंपनी के नंबर अच्छे आते हैं तो आप जो मेरा बयान है, जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, प्योरली बेस्ड ऑन प्राइस एक्शन बोल रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर कुछ गलत नहीं बोलूँगा क्योंकि ये जो पेनी स्टॉक है a2z infra, हमने ही खुद आपको सजेस्ट किया था, जैसे एक जनरल पर्पज से, जनरल व्यू था मेरा, ठीक है, चार रुपए के लेवल्स में। अब अगर मैं यहाँ पर कुछ गलत बोलूँगा स्टॉक के बारे में तो आप ये मत बोलना कि ये स्टॉक इसके पास नहीं होगा इसलिए कमेंट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ये स्टॉक मैंने कुछ चार रुपये में बाई किया था और मैंने अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें कर लिया है। लेकिन अभी कुछ संकेत चार्ट के माध्यम से मिल रहे हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला, जो भी स्टॉक मैं आपको बतलाता हूँ प्योरली कैंडलस्टिक पैटर्न होता है, न्यूज़ तो बाद में आती है लेकिन प्राइस में वो चीज़ें आना पहले स्टार्ट हो जाती है। तो आपको प्राइस रीड करना आना चाहिए, ठीक है। अगर प्राइस रीड करना नहीं आता है तो आपको जो एंट्री है वो बहुत महंगी मिलेगी। तो इसके अंदर जो क्लिप होगी उसका एक छोटा सा क्लिप मैं चलाऊंगा ताकि आपको कुछ सीखने को मिले कि कैसे किस स्टॉक में हम काम करते हैं with a proper money management, risk management और एक तरीके से कि कितने रुपए का टारगेट आ सकते हैं, कैसे आ सकते हैं। बहुत अच्छे तरीके से समझाया था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आपको देखना चाहिए, ठीक है। तो ये स्टॉक था a2z infra. अब मैं आगे बात कर लेता हूँ थोड़ा स्टॉक के बारे में, ठीक है। यहाँ पर आपको स्टॉक का नाम क्यों नहीं दिख रहा, एक सेकेंड, ये देखो ये रहा, ठीक है, a2z infra. अब बात करते हैं अभी के प्राइस के बारे में कि अभी आप स्टॉक में क्या कर सकते हो, ठीक है। अभी बताओ हमें क्या करना चाहिए। फॉर मी अभी स्टॉक में आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए क्योंकि स्टॉक में एक छोटा सा डाउन ट्रेंड बन रहा है जो मुझे बहुत क्लियर संकेत दे रहा है कि स्टॉक अगले कुछ महीनों के अंदर, मतलब अगले कुछ महीनों के अंदर एक रेंज बना सकता है। रेंज बनाने के बाद ये स्टॉक नीचे की तरफ आ सकता है। तो अगर आपके पास स्टॉक चार रुपये, साढ़े चार रुपये, पाँच रुपये के लेवल्स में है तो मेक श्योर आप थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर लो, क्योंकि मैंने स्टॉक में तो कर ली है, मेरे पास स्टॉक में अभी ज़्यादा क्वांटिटी नहीं है, छोटी मोटी क्वांटिटी जिसको मैं कैरी करने वाला हूँ। लेकिन नीचे अगर आता है तो हम डेफिनेटली स्टॉक को एवरेज करके चलेंगे। अब मैं क्यों कह रहा हूँ ये बातें दिखाता हूँ आपको। तो आप देख सकते हो दोस्तों a2z infra अभी करंटली ऑलमोस्ट दस रुपये नब्बे पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। बाकी अगर आप न्यूज़ की बात कर लेते हैं तो न्यूज़ देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने आपको बताया ये जो पेनी स्टॉक था राकेश झुनझुनवाला जी के पोर्टफोलियो में भी था, ठीक है, उनके पास भी स्टॉक फोर्टी वन रुपी के लेवल्स में था, लेकिन आज देखो कहाँ ट्रेड कर रहा है, ठीक है। और ये देख सकते हो लास्ट एक महीने में स्टॉक का जो ट्रेंड है नीचे की तरफ जा रहा है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ आपको स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। बाकी रिजल्ट कंपनी के आज इंटरडे में आउट हो जाएंगे, मतलब आप देख सकते हो ये रहा 9 फरवरी के आसपास इसके रिजल्ट आने वाले, तो एक दो घंटे के अंदर आ जाएंगे, तो वो आप एक बार चेकआउट कर लेना। वैसे देखो जो मैं आपको प्राइस एक्शन बता रहा हूँ, प्राइस एक्शन बोल रहा है कि मैं नीचे गिर रहा हूँ, और मेरे हिसाब से फिर भी आपको मैं अभी लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट दिखाऊंगा, उसको देखने के बाद बोलूंगा अपना कि इसके रिजल्ट कैसे आएंगे। लेकिन फिर भी पहले N S C B S C में कैसा काम हो वो देख लो। साढ़े तीन लाख से लोग घर लेके गए, फिफ्टी सेवन परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है एन एस सी में, और बी एस सी में चौहत्तर हज़ार शेयर लोग घर लेके गए, फिफ्टी फाइव परसेंट की डिलीवरी यहाँ पर भी उठाई गई है। अब बात करते हैं लास्ट क्वार्टर में कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस था, वो दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। उससे हमें एक अंदाजा मिल जाता है कि कंपनी इस बार कैसा कर सकती है। तो सितंबर में कंपनी की सेल्स 101 करोड़ थी, जो ठीक ठाक थी। बाकी अगर बात करते हैं लॉस, तो देखो कंपनी ने 160 करोड़ का लॉस दिया था और ये लॉस बहुत ज़्यादा लॉस था। तो मैं यही बोलूँगा, मुझे ये उम्मीद है कि कंपनी दोबारा से आपको लॉस दे सकती है, सिंपल है। अब बात करें चार्ट पैटर्न की, वो मुझे क्या संकेत दे रहा है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से चार्ट पैटर्न रीड करना जानते हो तो इस हाइज को इससे मिलाओगे और इस लो को इस लो से मिलाओगे तो आपको दिखेगा कि स्टॉक अभी एक डाउन ट्रेंड चैनल पर है। क्या बोला? एक डाउन ट्रेंड चैनल पर है, और ये चैनल हमें यही बोल रहा है कि स्टॉक को हमें सेल ही करके चलना चाहिए, ना कि बाय करके चलना चाहिए, ठीक है। तो ये जो चैनल है इसका डाउन ट्रेंड चैनल पे है और ये कभी भी नीचे की तरफ और नीचे गिर सकता है। तो इसी में भलाई है कि आप स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कर लो। अब आता है क्वेश्चन कि स्टॉक को नीचे की तरफ कहाँ बाय करें, तो मैंने आपको जैसे बोल रखा है, देखो तरीके बाय करने के बहुत सारे हैं, ठीक है। बस आपको पता होना चाहिए कि स्टॉक को कहाँ बाय करना है। अगर मेरे हिसाब से स्टॉक अगर आपको छह रुपये पचास पैसे मिलता है, then you can think to buy this penny stock. बाकी देखो जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा हर महीने अपडेट कर देता हूं, तो मैं आप नीचे अगर कमेंट कर दोगे तो मैं उसके ऊपर आपके लिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो लेके आ जाऊंगा। लेकिन अभी के लिए स्टॉक को आपको बेच के चलना चाहिए, मेरा अनुमान कहता है। शाम को एक बार इसके रिजल्ट चेकआउट कर लेना और मॉर्निंग में आप उसको बेच सकते हो अगर जिन्होंने प्रॉफिट बुकिंग नहीं करी है। मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग करना यहाँ पर बनता है एक बार, ठीक है। जो टारगेट स्टॉक थे मेरे पर्सनली वो कब के आ चुके हैं और अभी स्टॉक ऊपर जा सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, जा सकता है, लेकिन छः रुपये के आसपास अगर आता है तो भाई बहुत अच्छा प्राइस होगा। छः रुपये नहीं आएगा तो सात रुपये के आसपास आता है तो अच्छा प्राइस होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। बाकी कैंडल तो बहुत अच्छी बन रही है और अगर आप चाहो तो, चाहो तो अगर नौ रुपये पचास पैसे का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा सकते हो, ठीक है। जिनको लग रहा है कि मैं स्टॉक को नहीं बेचना चाहता, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहता हूँ, तो नौ रुपये पचास पैसे का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आप प्लीज़ एक बार सिस्टम में अप्लाई कर लेना। आप छोटी सी क्लिप चलने वाली पुरानी वीडियो की, उसको देखो सुनो, उसमें क्या बताया गया था, फिर आगे हम इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जो चीज़ बताई उसको फॉलो कर लेना, ठीक है।
तो आप देख सकते हो ये मैंने A to Z infra share का चार्ट खोला हुआ है। आपको सिंपल दिख रहा होगा ये लास्ट एक साल में स्टॉक एक अच्छा खासा डबल बॉटम का फॉर्मेशन कर रहा है। एक बॉटम दोस्तों ये रहा, एक बॉटम ये रहा, ऊपर गया, तीसरा बॉटम का फॉर्मेशन ये कर रहा है। तो दोस्तों डेफिनेटली स्टॉक छः रुपये तक, छः रुपये तक तो आराम से ट्रैवल कर सकता है, ठीक है। छः रुपये तक स्टॉक आराम से ट्रैवल कर सकता है अगर हमारी निफ्टी ऊपर की तरफ जाती है। अगर छः रुपये के ऊपर क्लोज कर देता है तो फिर हमें स्टॉक आराम से आठ रुपये के टारगेट दिखा सकता है। तो भैया अगर आप चाहो तो छः रुपये से आठ रुपये के टारगेट के लिए स्टॉक में बैठ सकते हो, लेकिन भाई ध्यान रख लेना आप स्टॉप लॉस लगाओगे तीन रुपये तीस पैसे के आसपास, ठीक है। अगर चार रुपये बीस पैसे के आसपास या चार रुपये का आसपास स्टॉक को आप बाय कर रहे हो तो तीन रुपये बीस पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस होगा, मात्र अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस है अगर मैं गलत नहीं हूँ, हाँ सत्तर अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस है। और टारगेट आप वेट करोगे कम से कम छः रुपये और आठ रुपये, मतलब वन इस टू थ्री और फोर का रिस्क रिवॉर्ड निकल के आता जो अच्छा है, ठीक है। तो मैंने आपको बतला दिया है, डेफिनेटली ये एक, अब एक रेंज में ट्रेड कर रहा है स्टॉक, ठीक है। आप देख सकते हो ये रेंज है, अगर ये रेंज ब्रेकआउट हो जाती है छः रुपये की तो डेफिनेटली हमें आठ रुपये के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो भाई मैंने आपको बतला दिया है इस चार रुपये के पेनी स्टॉक में आपको क्या करना है। आपको आप बाय तो कर सकते हो लेकिन स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा तीन रुपये तीस पैसे के नीचे। और हमेशा ध्यान रखो अगर बाय कर भी रहे हो तो अपना रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट को प्रायोरिटी दो, उसके बेसिस में इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है। और कुछ रखो साइड, प्रॉफिट रखो साइड, चार्ट रखो साइड। सबसे पहले आपको देना है प्रायोरिटी रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को। जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसको रूल वाइज फॉलो करो, दो परसेंट जो बोला गया उसको फॉलो करो, ठीक है। इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना, अदरवाइज़ रात को पैनिक अटैक आएंगे, रात को नींद नहीं आएगी, उस पैसे का फ़ायदा नहीं है जो आपको नींद ना, ना, ना आके आए, समझ रहे हो। तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक को अपने नाम में रख सकते हो, जो बताया गया उसको फॉलो कर लेना, ठीक है। बाकी इस, इस, इस स्टॉक में कुछ नहीं है। इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। आपके लिए ऐसे penny stocks, large cap stocks, small cap, mid cap stock बनाता रहता हूँ जिसमें आपको डेफिनेटली पैसा बन सकता है। और साथ में शेयर कर दो फेसबुक में ताकि संडे वाली क्लास में आप आ सको, ठीक है भाई। चलो बाय बाय।